आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कैसे आप lightroom ऐप का यूज़ करके अपनी फ़ोटो के अंदर कुछ इस तरीके का येलो सा मतलब रियलिस्टिक येलो वाला टोन डाल सकते हो। एंड फोटो देखो कितना मस्त लग रहा है, मतलब देख पा रहे हो कि फोटो के अंदर येलो टोन है, साथ ही साथ फेस वाइट है, स्मूथ है, मतलब एवरीथिंग फोटो देखने में काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है। तो इस तरीके का photo editing आज के इस वीडियो में हम आपको सिखाएंगे lightroom ऐप का यूज़ करके। आपसे बस यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखिए, पूरा वीडियो देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट इस तरीके की फ़ोटो एडिट करना सीख ही जाएंगे। सो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। हाँ तो गाइस देख पा रहे हो कि हम अपनी फ़ोटो को lightroom ऐप के अंदर ओपन कर लिए हैं। lightroom ऐप के अंदर आने के बाद सबसे पहले आपको अपनी फ़ोटो के अंदर लाइट की एडजस्टमेंट करनी है। इसके लिए आपको इस लाइट वाले टूल पे क्लिक करना है, यहाँ कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू बढ़ाकर प्लस टेन कर देना है, ठीक है। बाकी यहाँ हाईलाइट्स को माइनस साइड रखेंगे लगभग minus twenty nine. Then shadows आपको मिल जाएगी, शैडोज को थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लेंगे हम लगभग प्लस थर्टी वन। देन यहाँ हम वाइट्स की वैल्यू थोड़ा सा कम करेंगे माइनस इलेवन। एंड यहाँ से हम ब्लैक्स की भी वैल्यू माइनस साइड रखेंगे लगभग माइनस सिक्स। एंड इतना सेटिंग कर लेने के बाद मैं आपको दिखा रहा हूँ फोटो के अंदर, ये देखो डिफरेंस, ये देखो बिफोर, ये देखो आफ्टर। फोटो के अंदर देख पा रहे हो डिफरेंस, पहले फोटो काफ़ी ज़्यादा लाइट था, अभी फोटो के अंदर ना थोड़ा सा डार्क टोन आ गया है। अभी गाइस आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ से जाना है इफेक्ट्स टूल के अंदर, यहाँ टेक्सचर को वैल्यू बढ़ाकर आपको लगभग यहाँ प्लस एट कर लेना है, ठीक है। बाकी क्लियरिटी को आपको माइनस टू रखना है। देन इतना हो जाने के बाद डी एच की वैल्यू प्लस सिक्स कर लेना है। विग्नेट को आपको माइनस साइड की तरफ रखना है लगभग minus twenty one. And mid point आपको मिल जाएगा, मिड पॉइंट को आपको लेफ्ट साइड की तरफ थर्टी एट कर देना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद अब गाइज आपको कुछ भी नहीं करना, कलर वाले टूल के अंदर चलना है एंड यहाँ पे आने के बाद आपको टेम्प की वैल्यू बढ़ा देना है, ठीक है। टेम्प की वैल्यू बढ़ाकर कुछ इस तरीके से इतना कर लेना है लगभग सिक्सटीन के आसपास। देन आपको टिंट की वैल्यू बढ़ाकर प्लस सिक्स कर लेना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आपको मिक्स टूल के अंदर जाना है। मिक्स टूल lightroom का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल है जिसमें आप अपनी फ़ोटो को कलर ग्रेडिंग करते हो एंड मिक्स टूल को समझना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। आप मिक्स टूल के अंदर आने के बाद आपको सबसे लास्ट में आना है पर्पल मैजेंटा कलर में एंड इन दोनों का आपको सेचुरेशन ऐसे पकड़ के माइनस हंड्रेड कर देना है, ठीक है। माइनस हंड्रेड मैंने कर दिया। अब यहाँ से आपको ये कलर मिल जाएगा, ये ब्लू कलर का भी सेचुरेशन माइनस हंड्रेड, एक्वा कलर का भी सेचुरेशन माइनस हंड्रेड। देन आपको ग्रीन कलर लेना है एंड इसकी ह्यू को लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है एंड फोटो के अंदर देख पा रहे हो कि कुछ इस तरीके का टोन जो है क्रिएट हो जाएगा। एंड फोटो देखो, ये देखो बिफोर एंड आफ्टर, देख पा रहे हो फोटो कुछ इस तरीके का येलो टोन में लग रहा है एंड अभी फोटो काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है। बाकी आपको येलो वाले कलर के अंदर आना है एंड इसकी भी ह्यू को थोड़ा सा लेफ्ट साइड की तरफ रखना है इतना एंड यहाँ से इसकी लुमिनेंस को बढ़ा देना है, ठीक है। अब गाइस आपको ऑरेंज कलर में जाना है एंड इसका सेचुरेशन थोड़ा सा कम करना है ऐसे, ठीक है। सेचुरेशन मैंने कम कर दिया, बाकी आपको लुमिनेंस को बढ़ा देना है। देन यहाँ से हम इसकी ह्यू को राइट साइड की तरफ रखेंगे, ठीक है। अब रेड कलर को लेना है, रेड का सेचुरेशन ऐसे बढ़ा के सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक करना है। अब गाइस आपको जाना है ग्रेडियंट टूल के अंदर, इसके अंदर आने के बाद आपको यहाँ से शैडोज में कुछ इस तरीके से कलर सेलेक्ट करना है एंड येलो वाले कलर को सिलेक्ट करना है शैडोज में, ठीक है।
अब आपको हाईलाइट्स दिखेगा, हाईलाइट्स में भी सेम काम आपको करना है, येलो कलर सेलेक्ट करना है एंड इसको सिंपल से डन कर लेना है। ओके एंड आप चाहो तो इसका बैलेंस वगैरह फिक्स कर सकते हो, जैसे कि ब्लेंडिंग को हमें थोड़ा सा राइट साइड की तरफ रखना है एंड यहाँ पे बैलेंस देख पा रहे हो, बैलेंस को थोड़ा सा हम माइनस एट रखेंगे, लगभग माइनस एट एंड इसको सिंपल से डन पे क्लिक कर लेंगे। ओके अब आपको जाना है डिटेल्स वाले टूल के अंदर। यहाँ हम शार्पनिंग की वैल्यू लगभग 42 के आसपास बढ़ा लेंगे। यहाँ डिटेल्स की वैल्यू बढ़ाकर 34 कर लेंगे। नॉइज रिडक्शन को लगभग 29 के आसपास आपको रख लेना है। कॉन्ट्रास्ट बढ़ा लेंगे। देन आपको कलर नॉइज रिडक्शन भी बढ़ा लेना है, इसको हम 35 रखेंगे। अब गाइस आपको कलर वाले टूल के अंदर दोबारा आना है, मिक्स टूल के अंदर। देन आपको ऑरेंज कलर में आना है। इसका सेचुरेशन लगभग आपको इतना कम कर लेना है, ठीक है। सेचुरेशन देख पा रहे हो मैंने माइनस फोर्टी वन कर लिया। देन यहाँ लुमिनेंस को बढ़ा लेंगे एंड ट्वेंटी के आसपास रख लेंगे। अभी इसको सिंपल से डन पे क्लिक करेंगे। मैं आपको फ़ोटो का एक बार बिफोर एंड आफ्टर दिखा दूँ। ये देखो फ़ोटो बिफोर में ऐसी थी एंड आफ्टर में कुछ इस तरीके की एडिट हो गई। अब आपको जाना है सिंपल से इस ऑप्टिक्स वाले टूल के अंदर एंड इस पर क्लिक करके इसको सिंपल से आपको ऑन कर लेना है। अभी आप मतलब देख पा रहे हो कि फ़ोटो हमारी कंप्लीट एडिट हो चुकी है। अब आपको जस्ट इस शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस कर लेना है। ये फ़ोटो आपकी गैलरी के अंदर ईजिली सेव हो जाएगी। सो आई होप गाइज आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला थोड़ा सा भी, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए love you all, take care, bye bye.